Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 राजनीति विज्ञान का जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर हम देख रहे थे अन्तर्राष्ट्रीय संगठन, जिसके अंतर्गत UNO, IMF, world bank, WTO, ये सारी चीजें हमने देखी, उसके NCERT सॉल्यूशंस भी देखे और आज एक और इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं, जिसमें इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम करेंगे। जैसा कि हम हर चैप्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण MCQs करते हैं, इस चैप्टर के भी इंपॉर्टेंट MCQs मैं आपके सामने लेकर आया हूं, जिससे एक बार कंप्लीट चैप्टर का ओवरव्यू आपको मिल जाता है और कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आप तक हमेशा के लिए याद हो जाती है। पर उससे पहले कि हम ये इंपॉर्टेंट सेशन स्टार्ट करें, एक खास जानकारी और है कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा 6 से 12 तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क पा सकते हैं। आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हो, कक्षा 7 से 12 तक की सारी की सारी शिक्षा हिंदी माध्यम में आपको यहाँ निःशुल्क प्रोवाइड की जा रही है। यहाँ एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। तो निःशुल्क शिक्षा के लिए Magnet Brains Hindi के साथ जुड़े रहिए और क्वालिटी एजुकेशन के साथ अपने रिजल्ट को और बेहतर बनाइए। इसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का बेहद महत्वपूर्ण सेशन, और वो ये है कि अन्तर्राष्ट्रीय संगठन से संबंधित कुछ हम प्रश्नों को देखेंगे और उनके आंसर्स को जानने की कोशिश करेंगे। अब जो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने दिखाई दे रहा है कि यूएनओ की स्थापना किस वर्ष हुई। जाहिर सी बात है सबसे बेसिक और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। तो मैंने आपको शुरुआत में ही ये बताया था और हमने सारी चीजें डिटेल में डिस्कस की थी और कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है। अगर आप वो लॉजिक्स याद रखेंगे तो तुरंत आपको समझ में आ जाएगा। मैंने आपको बताया था कि 1939 से 1944 के आसपास तक क्या चला, सेकेंड वर्ल्ड वॉर चला। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद दुनिया के देशों ने यह प्रयास किया कि थर्ड वर्ल्ड वॉर ना हो, ऐसा कोई संस्था बनाई जाए, जैसा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय भी किया गया था। लीग ऑफ नेशन बनाया गया था, विल्सन के राष्ट्रपति थे अमेरिका के, उनके उनके प्रयासों से। यहाँ रूजवेल्ट थे और रूजवेल्ट और चर्चिल के बीच में एक अटलांटिक एक एक तरह का समझौता भी पहले हो चुका था कि हम वर्ल्ड वॉर के बाद एक ऐसा प्रयास करेंगे। तो 1944 के बाद 1945 में 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई और इस प्रयास की गई की गई कि this institute, this organisation will try to avoid the situation of third world war. तो संयुक्त राष्ट्र संघ की जो स्थापना हुई है वो इसमें से कौन सा वर्ष है, ग 1945। तो ग इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, डिटेल में हमने इसको समझा हुआ है, जरूर आप वो चैप्टर देख लेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा देश सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? अब हमने चर्चा की हुई है कि यूएनओ के छह महत्वपूर्ण, पांच महत्वपूर्ण हमने अंगों की चर्चा की थी, जिसमें महासभा की चर्चा की, न्यास परिषद की चर्चा की, आर्थिक सामाजिक परिषद की की, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की चर्चा की और किस चीज की सेक्रेटरीट सचिवालय की चर्चा की। तो जब हम ये सारी चीजें देख रहे थे, सुरक्षा परिषद की हमने बात की, छह महत्वपूर्ण अंग, तो सुरक्षा परिषद की जब बात आई यानी सिक्योरिटी काउंसिल की जब बात आई, तो इसमें क्या महत्वपूर्ण रूप से हमने देखा था, इसमें देखा था कि इसमें दो भाग बनाए गए हैं। एक बनाए गए हैं यानी एक में पांच सदस्य हैं और एक में दस सदस्य हैं। ये जो पांच सदस्य हैं ये क्या है? स्थायी हैं। अभी चर्चा करेंगे कौन कौन से स्थायी हैं। और ये दस सदस्य कौन कौन से हैं? अस्थायी हैं। सब डिटेल में हमने चर्चा किया हुआ है, मैं आपके लिए रिवाइज करा रहा हूं। ये हर दो साल के लिए चुने जाते हैं। तो ये जो स्थायी सदस्य हैं इनको क्या अधिकार है? वीटो का अधिकार है। डिटेल में हमने डिस्कस किया हुआ है, जिन लोगों ने भी चैप्टर नहीं देखा है जरूर एक बार देख लेंगे, ठीक है। वीटो का अधिकार प्राप्त है। तो सवाल आपसे क्या पूछा है कि कौन सा देश सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो कौन कौन से उसमें देश है? एक तो उसमें है यूके यानी ब्रिटेन, एक उसमें है यूएसए, एक उसमें है रसिया, पहले सोवियत संघ था बाद में रसिया हो गया, एक उसमें है चाइना और एक उसमें है फ्रांस। ये पांच देश हैं, ठीक है। इन पांचों में कौन कौन से हैं? ब्रिटेन, रूस और अमेरिका तो सही है, लेकिन अपना प्यारा भारत उसका क्या है? स्थायी सदस्य नहीं है। और इसकी बार बार मांग की जा रही है कि भारत को भी स्थायी सदस्यता मिलनी चाहिए। इसके लिए क्या क्या लॉजिक्स हैं इस पर भी हमने चर्चा की हुई है, ठीक है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? भारत इसका स्थायी सदस्य नहीं है और स्थायी सदस्य रह चुका है। विश्व श्रम संगठन जिसको कहते हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ये आईएलओ के नाम से जाना जाता है। ध्यान रखेंगे, बहुत बार ये क्वेश्चन में पूछा जाता है, केवल आईएलओ लिख के, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशंस। अब होता क्या है कि मैंने आपको बताया था कि जो प्रमुख अंग है यूएनओ के, उसमें एक इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल भी है, उसी के ये पार्ट है ILO, WHO, UNESCO, UNICEF, FAO, कई सारे हैं, हमने चर्चा की है। उसी में ये इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा, जो पूरी दुनिया में श्रम संगठनों को और जो लेबर से क्लास है उनकी स्थितियों के जायजा लेता है, उसके बारे में उनके विकास और उत्थान की बात करता है। तो इसका मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो जेनेवा में अवस्थित है, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे, स्विट्जरलैंड। गुट, अब देखिए यहाँ गुट निरपेक्ष देशों का भाग निम्न में से कौन सा देश नहीं था? गुट निरपेक्ष को बोलते हैं नॉन अलाइन मूवमेंट। इसकी चर्चा मैंने चैप्टर के समय की थी। ये एक आंदोलन था। ये क्या आंदोलन था? ये आंदोलन ऐसा था कि जब द्वितीय विश्व युद्ध शुरू खत्म हुआ तब यूएनओ की स्थापना भी हुई और पूरी दुनिया में दो महाशक्तियां हुई। कौन कौन सी? एक हुई यूएसए यानी अमेरिका और एक हुई क्या? सोवियत संघ, ठीक है। इसकी अलग से चर्चा भी हमने अलग चैप्टर में की है, दो ध्रुवता वाले चैप्टर में, सोवियत संघ, यूएसएसआर। तो ये जो यूएसए था ये पूंजीवाद परंपरा को लेकर चल रहा था, ये समाजवाद या साम्यवादी परंपरा को लेकर चल रहा था। पूरी दुनिया इन दोनों गुटों में बट गई। कुछ लोग इस देश इस इस भाग में आ गए और कुछ देश जो है वो इस इलाके में, मतलब इसके प्रभुत्व में आ गए। तो दो ध्रुव दुनिया बाईपोलर में बट गई। लेकिन कुछ ऐसे भी देश थे जिन्होंने ये कहा कि देखिए हम इस, अच्छा ये दो भाग में बंटने से क्या बढ़ रहा था, पूरी दुनिया में तनाव भी बढ़ रहा था। एक बार फिर विश्व युद्ध की स्थिति बन रही थी। जिन कारणों से यूएनओ की स्थापना हुई थी वो कारण कहीं ना कहीं सिद्ध होने का खतरा था कि सिद्ध ना हो पाए।
तो कुछ देशों ने ये निर्णय लिया कि हम इन दोनों में से किसी गुटों का हिस्सा नहीं बनेंगे। जैसे उसमें अपना देश भारत था, इसके अलावा मिस्र जो इजिप्ट है वहां के टीटो, आपने नासिर, ठीक है, इंडोनेशिया, तो ये कुछ ऐसे देश थे जिन्होंने मिलकर ये डिसाइड किया कि we will not align to any of these groups, हम इन दोनों में से किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं बनेंगे, दोनों से अपना जो लाभ लेना है वो लेंगे। तो उसी आंदोलन को कहा गया नॉन अलाइन मूवमेंट, यानी कि नैम, किसी गुट निरपेक्ष आंदोलन। तो कहा गया कि इसमें से कौन सा देश उसका भाग नहीं था, तो भारत था, इंडोनेशिया था, पाकिस्तान, सभी। तो पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं था। पाकिस्तान जहां भारत रहेगा वहां तो बिल्कुल भी शामिल नहीं रहता, वो तो अमेरिका के पीछे पीछे चल रहा था। तो सही जवाब पाकिस्तान हो जाएगा। विश्व बैंक की स्थापना कब हुई? अब इसकी चर्चा भी मैंने आपको डिटेल में बताई थी कि 1944 में अमेरिका के शहर ब्रेटन वुड्स, ब्रेटन वुड्स में एक कॉन्फ्रेंस हुआ और इसी ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस से दो संस्थाओं का जन्म हुआ। एक विश्व बैंक, विश्व बैंक जिसको कहा गया IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, और एक जन्म हुआ आईएमएफ का, जिसको कहते हैं क्या, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष, ठीक है, आईएमएफ। और ये विश्व बैंक और आईएमएफ दोनों का स्थापना हुआ। विश्व बैंक का ये हुआ कि पूरी दुनिया में द्वितीय विश्व युद्ध से जो तबाही हुई है उसके लिए फिर रिकंस्ट्रक्शन करना है, फिर से विकासशील और अल्पविकसित देशों को मदद पहुंचानी है। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का ये था कि ये वित्तीय व्यवस्थाओं को स्थिर रखेगी, किसी तरीके की मंदी और समस्या का अगर आएगा तो उसको निपटाने का प्रयास करेगी, मदद करेगी, जैसा कि उन्नीस सौ उनतीस से तैंतीस तक की मंदी चली थी। तो वैसे तो ये 1944 में ये देश एक साथ मिल, देश चौवालीस देशों ने एक साथ मिलकर ये संस्थाओं के लिए चर्चा की, लेकिन औपचारिक रूप से इसकी स्थापना इन दोनों की हुई थी 1945 में। तो आपका जवाब सही क्या हो जाएगा? तो इसलिए कई बार इन दोनों संस्थाओं को ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन भी कहा जाता है, क्योंकि वहीं से जन्म हुआ। तो इस ऑप्शन में आपके लिए सही जवाब क्या हो जाएगा? 1945 में विश्व बैंक की स्थापना हुई। अच्छा, विश्व बैंक और विश्व बैंक समूह अलग है। विश्व बैंक खास करके ये International Bank for Reconstruction Development है। इसके अलावा इसमें कुछ और संस्थाएं हैं, जैसे International Development Agency IDA, financial IFC है, इसके अलावा दो तीन और संस्थाएं हैं जो विश्व बैंक समूह का हिस्सा है, ठीक है। तो वो एक विश्व बैंक ग्रुप बन जाता है। यूएनओ का मुख्यालय कहाँ है? बहुत ही सिंपल जवाब, तो इसका इस्लामाबाद, लंदन, जेनेवा, सही जवाब हो जाएगा न्यूयॉर्क, ठीक है। डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई? तो आपको पता है कि 1948 में पूरी दुनिया में, देखिए पूरी दुनिया में क्या हुआ, ये महसूस किया गया कि एक ऐसी संस्था या एक ऐसी समझौता रहना चाहिए जो पूरी दुनिया में ट्रेड को आसान बनाए, व्यापार को आसान बनाए। तो 1948 में एक स्थापना हुई गैट की। क्या मतलब था इसका? General agreement, general agreement General agreement on trade and tariff, general agreement on trade and tariff, GATT की स्थापना हुई। और जब गैट की स्थापना हुई तो ये जो संस्था थी वो बहुत दिनों तक काम करती रही कि पूरी दुनिया में जो व्यापार है उसको ठीक ठाक से चलाया जाए, उसके लिए एक नियमावली बनाई जाए, संस्था बनाई जाए। तो फिर क्या हुआ, इसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में एक संस्था डब्ल्यूटीओ बनाई गई, विश्व व्यापार संगठन बनाई गई, जिसने विधिवत रूप से क्या किया, ये प्रयास किया कि पूरी दुनिया में व्यापार को क्या किया गया, आसान बनाया जाए। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ पंचानवे, क इसका सही जवाब हो जाएगा। तो ये ध्यान रखेंगे। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा, क 1995। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट डब्ल्यूटीओ तो हर एग्जामिनेशन में आपके लिए बेहतर। ये जो ये जो चैप्टर है अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का जो भी हम पढ़ रहे हैं, ये आपके 12th में और पूरे दुनिया जितने कॉम्पिटेटिव एग्जाम आप देखते हैं सबके लिए बेहद जरूरी है। अब देखिए संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है, तो यूएन डे कब मनाया जाता है, तो जाहिर सी बात है इसकी स्थापना कब हुई थी, 24 अक्टूबर 1945, तो 24 अक्टूबर इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, विश्व महिला दिवस, अब चूंकि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उसी का ये रिजोल्यूशन था कि विश्व महिला दिवस मनाया जाए, इसलिए क्वेश्चन डाला गया है। तो सही जवाब हो जाएगा एट मार्च, आठ मार्च को world women's international women's day मनाया जाता है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय आईएमएफ, जैसा मैंने आपको बताया, तो आईएमएफ क्या था, वही ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस का ये इंस्टीट्यूशन था। वर्ल्ड बैंक आईएमएफ दो चीजें आई थी, तो सही जवाब क्या हो जाएगा, मनीला, जकार्ता, पेरिस, वॉशिंगटन, तो Washington DC is the correct answer. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान रखेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव अंतोनियो गुतेरस किस देश के हैं, तो देखिए संयुक्त राष्ट्र महासचिवों में दो तीन नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, सारे तो कभी पूछेगा नहीं। एक ट्रिगवी ली या ट्राइग ली भी कहते हैं इनको, ठीक है, ये सबसे पहले थे, पहले महासचिव, ये सबसे पहले महासचिव थे। इसके अलावा दो नाम आपको और ध्यान रखने हैं वर्तमान में आने से पहले, वो दो ऐसे महासचिव थे जो दो बार अपना कार्यकाल पूरा किए हैं। तो एक है कोफी अन्नान, कोफी अन्नान, और ये थे घाना के, घाना देश है वहां के। इसके अलावा थे बान की मून, बान की मून, और ये थे दक्षिण कोरिया के। ये दो ऐसे व्यक्तित्व थे, ये दो ऐसे महासचिव थे जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र महासभा के महासचिव का दो कार्यकाल यानी दो बार ये रहे हैं। और अभी जो क्वेश्चन पूछा हुआ है कि अभी महासचिव कौन है यानी 2022 तक, तो अंटोनियो गुतेरस ये कहाँ के हैं, ये पुर्तगाल के हैं। ठीक है, इस बात का ध्यान रखिए, he is a Portuguese, पुर्तगाल के अंटोनियो गुतेरस अभी पे हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे, ट्रिगवी ली पहले थे। डब्ल्यूटीओ में कितने देश हैं, तो मेंबर कंट्रीज कुल कितने हैं, तो अभी 164 is the current strength of the member countries of WTO.
सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? मैंने अभी शुरू में ही आपको बताई कि 10 मेंबर कौन से होते हैं, अस्थायी, ठीक है, और पांच सदस्य कौन होते हैं, स्थायी, और ये दोनों को मिला के कितने होते हैं टोटल, पंद्रह मेंबर। तो सुरक्षा परिषद की टोटल स्ट्रेंथ पंद्रह होती है, इसमें से स्थायी सदस्य पांच और स्थायी दस। जो पांच स्थायी सदस्य हैं, फिर मेरे साथ रिपीट करिए कौन से, तो सबसे पहले जो सबका बॉस आपको पता ही है अमेरिका। अमेरिका के साथ कौन था? अमेरिका के साथ उस समय सोवियत संघ सबसे वर्चस्व वाले था, जिसको हम यूएसएसआर कहते थे। तो अब उसका विघटन हो गया, तो उसके जगह पे कौन बचा है, रूस। उसके बाद आपको पता है ब्रिटेन उस समय बॉस हुआ करता था, सब उस पूरे दुनिया में उसका राज था, ठीक। फ्रांस को दिया गया सदस्यता, और लास्ट में कौन आया, चीन। तो वहां पे उस समय ताइवान की सदस्यता थी, बाद में उत्तराधिकारी चीन बन गया। तो ये पांच, one two three four five, पांच ऐसे देश हैं जो स्थायी सदस्य हैं जिनके पास वीटो का अधिकार है, ठीक है। तो यहां पर पूछा है स्थायी सदस्यों की संख्या, तो हो जाएगी पांच। संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कितनी धाराएं हैं? तो टोटल धाराएं 111 हैं। सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या अभी मैंने आपको बताई, तो ये है कितने, दस। इसके अलावा CTBT, comprehensive test ban treaty इसको कहा जाता है, जिसमें यह कहा गया कि परमाणु हथियारों के परीक्षण पर रोक लगाई जाएगी। ठीक भाई, एक बार तो ये हुआ कि जितने बड़े बड़े ये बॉस बनते हैं देश सुरक्षा परिषद में और संयुक्त राष्ट्र संघ में, सबने अपने परमाणु हथियार बना लिए। फिर उन्होंने कहा कि अब हम सीटीबीटी लाएंगे, पूरी दुनिया में युद्ध का खतरा है, तो अब कोई भी कोई भी क्या नहीं करेगा, कोई भी इसमें परमाणु हथियार का परीक्षण नहीं करेगा। तो भारत ने इसमें साइन करने से मना भी कर दिया है। एक एनपीटी आती है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, दो ट्रीटियां हैं, दो सीटीबीटी और एनपीटी, ये दो ट्रीटीज हैं। एक एनपीटी कहता है कि अब हम परमाणु हथियारों को नहीं बनाएंगे, नहीं बढ़ाएंगे, और ये सीटीबीटी कहता है कि अब हम उसका परीक्षण ही नहीं करेंगे। भारत इन दोनों पे साइन नहीं करता, इसलिए जब भी भारत सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यता होने का दावा करता है तो इन दोनों ट्रीटीज का हवाला दिया जाता है कि आप तो इनके सिग्नेचरी नहीं है, आप इनके सिग्नेटरी नहीं है, आप ये बात नहीं मान रहे तो कैसे बनेंगे। भारत कहता है भाई हमारे ऊपर खतरा है, बगल में चाइना और पाकिस्तान दोनों के पास है, तो हम क्यों नहीं परीक्षण करते। हमने किया भी, लाफिंग बुद्धा किया, शक्ति किया। और हम ये जरूर कहते हैं कि भारत नो फर्स्ट यूज का पॉलिसी अपनाता है, नो फर्स्ट यूज, हम किसी को छेड़ेंगे नहीं, छेड़ेंगे तो छोड़ेंगे नहीं, ये वाला काम हम करेंगे। तो अब ये जो दोनों ट्रीटीज हैं इस पर बार बार बड़े बड़े देश एम्फेसिस करते हैं। तो ये सीटीबीटी को कब संयुक्त राष्ट्र द्वारा स्वीकारा गया? तो ये स्वीकारा गया 1998 में, और हमने उसी के समय उसी समय आपको पता है कि हमने परमाणु परीक्षण भी किया अट्ठानवे निन्यानवे में। संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव कौन थे? तो यू थांट थे। यूएनओ से पहले कौन सी संस्था कार्य कर रही थी? मैंने आपको बताया था अभी कि जब 1914 से और 1918-19 तक, ठीक है, ठीक है, तो ये चला फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद अमेरिका के एक राष्ट्रपति थे विल्सन, इनकी ये इनकी ये धारणा थी, इनकी मान्यता थी कि एक ऐसा संगठन बनाया जाए जो द्वितीय विश्व युद्ध जैसी संभावनाओं पर रोक लगाए। और तब उन्होंने लीग ऑफ नेशन की शुरुआत की। लीग ऑफ नेशन जब द्वितीय विश्व युद्ध आया और वो कुछ खास नहीं कर पाया, द्वितीय विश्व युद्ध को टाल नहीं पाया, तो उसके जगह पर फिर संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई। तो यूएनओ से पहले जो संगठन थे वो लीग ऑफ नेशन के तौर पर काम कर रही थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला सभापति कौन थी? अब देखिए महा, महिला सभापति संयुक्त राष्ट्र महासभा की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा। जो जन देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ में कौन कौन से अंग थे, एक थी जनरल असेंबली, ठीक, जो जिसको महासभा कहते हैं, और एक एक जो महासचिव आप पढ़ रहे थे अभी वो अलग है। ये महा जनरल असेंबली है जो साल में हर साल इसकी मीटिंग होती है और ये एक साल के लिए इसके सभापति चुने जाते हैं, ठीक। तो एक अंगों में एक तो जनरल असेंबली थी, दूसरा हमने पढ़ा था कौन, economic and social council, economic and social council की अंग्रेजी के शब्द में मैं इसलिए बता रहा हूं कि इस नाम से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपको पता होना चाहिए, यानी आर्थिक और सामाजिक जो परिषद है, ठीक है। और हमने क्या पढ़ा था, एक ट्रस्टीशिप काउंसिल जो उन्नीस सौ चौरानवे से काम करना बंद भी की, जिसको हम क्या बोलते हैं, न्यास परिषद, ठीक है। इसके अलावा और हमने क्या देखा था, ICJ, international court of justice यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक। और हमने क्या देखा था, सिक्योरिटी काउंसिल यानी सुरक्षा परिषद, ये सबसे महत्वपूर्ण है, इंटरनेशनल पुलिसिंग कहते हैं। और लास्ट में देखा था हमने सचिवालय। अब ये क्यों मैंने आपको बताया, ध्यान से समझिए। एक तो ये बताया कि आपको संयुक्त राष्ट्र संघ के छह अंग पता होने चाहिए, पहली बात। दूसरा, जो आप महासचिव वाला भी पढ़ रहे थे तो ये सचिवालय का हेड होता है महासचिव और पूरे यूएनओ का महासचिव माना जाता है, ठीक। ये पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है। लेकिन ये जो जनरल असेंबली हर साल सितंबर में आप देखते होंगे कि एक मीटिंग होती है, हर देश के शासनाध्यक्ष जो होते हैं, यानी राष्ट्राध्यक्ष नहीं, जैसे हमारे यहाँ राष्ट्राध्यक्ष तो राष्ट्रपति हैं, लेकिन शासनाध्यक्ष प्रधानमंत्री हैं, तो हर साल प्रधानमंत्री जाकर इसको संबोधित करते हैं। जिस देश में जो शासनाध्यक्ष होता है वो जाकर संबोधित करता है। तो उस एक साल के लिए एक सभापति चुना जाता है। तो वो पहली महिला सभापति भारत से थी और उनका नाम था विजय लक्ष्मी पंडित, ठीक है। तो ये आप बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशंस में भी पूछा जाता है, इस पर आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। विश्व मानवाधिकार दिवस, world human right day, human right commission भी है, एमनेस्टी इंटरनेशनल आपने सुना होगा यूएनओ का। तो ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 दिसंबर, 10 दिसंबर, ठीक है। World human right day 10 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है जी। चलिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस क्या है? ये संयुक्त राष्ट्र संघ का ही एक अंग है। इसमें क्या मैंने आपको बताया था कि एक तो इसमें पंद्रह जज होते हैं, पंद्रह इसमें क्या होते हैं? जज होते हैं, और ये नौ वर्ष के कार्यकाल के लिए चुने जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और भारत के भी एक जज इसके मेंबर हैं जिनका नाम है, मैंने पिछले क्लास में आपको पूछा भी था, इनका नाम है दलवीर भंडारी। ठीक है, इकलौते भारत के जज उसमें है। तो पंद्रह जज होते हैं, नौ वर्ष का कार्यकाल होता है, दलवीर भंडारी इसमें एक शामिल है। और इस ये जो इस अवस्थित है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ये अवस्थित है नीदरलैंड हेग में। और इसमें जो राष्ट्र होते हैं वही कोई इशू लेके जा सकते हैं, कोई व्यक्ति लेकर नहीं जा सकता। ठीक है, अभी आपने रिसेंटली सुना होगा कुलभूषण जाधव वाला जो मामला था वो यहाँ पे चल रहा था भारत पाकिस्तान के बीच में। अगला और अंतिम सवाल, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव इस समय है एंटोनियो गुतेरस। ठीक है, पिछले सवाल में हमने पूछा था वो किस देश से हैं, पुर्तगाल से हैं। तो ये महत्वपूर्ण सवाल है जिन्हें आपने ध्यान रखना। एक और क्वेश्चन देखिए, नीचे के देशों में सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य कौन नहीं है? ठीक है, तो रूस, ब्रिटेन, अमेरिका ये तीनों हैं और इसमें श्रीलंका उसका सदस्य नहीं है। बाकी के दो कौन से देश हैं फिर से बताइए, तो रूस, ब्रिटेन, अमेरिका और इसके साथ कौन से हैं? तो इसके साथ है फ्रांस और एक है चीन। तो ये पांच तो हैं, श्रीलंका इसका हिस्सा नहीं है। ठीक, कोई कंफ्यूजन, कोई दिक्कत? ठीक है, इसको बार बार आप रिवाइज करते रहेंगे, कई बार पूछे जाने वाले सवाल हैं। तो इस चैप्टर से ये कुछ महत्वपूर्ण सवाल थे जिससे आप संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों के बारे में, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी आपको जरूर मिल गई होगी। इससे रिलेटेड जो पूरा चैप्टर हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो आप उस चैप्टर को जरूर पढ़ें, टॉपिक वाइज वीडियोस को देखें और NCERT सॉल्यूशंस को भी आप देख सकते हैं। तो आई होप कि ये सारे क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर सारे क्वेश्चन आपको ठीक से आ रहे हैं तो भी आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर सूचित करिएगा। एक और खास जानकारी यह है कि मैग्नेट ब्रेन्स की अपनी वेबसाइट है magnet brains dot com. इस वेबसाइट पर आकर आप CBSE seven to twelve Hindi select कर सकते हैं। मान लीजिए आपने क्लास ट्वेल्व सेलेक्ट किया तो मेरे साथ इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र जैसे महत्वपूर्ण विषयों की पढ़ाई कर सकते हैं। अन्य टीचर्स के साथ आप अन्य विषयों की पढ़ाई कर सकते हैं। सबसे बड़ा लाभ यह है कि यहाँ आपको एक साथ क्रमबद्ध तरीके से सारे चैप्टर्स का एक, एक समराइज वे में सारी चीजें एक साथ मिल जाती हैं। पूरे सिलेबस का आपको ओवरव्यू मिल जाएगा वहां पर। इसके साथ आपको क्या होता है कि सभी चैप्टर्स का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, छोटे छोटे topic wise videos, NCERT solution, MCQs, previous year question, सारी चीजें आपको एक प्लेटफॉर्म पर मिल जाती हैं और यहाँ आपको कोई भटकना नहीं पड़ता। और सबसे बेहद जरूरी बात यह कि ये सारी की सारी चीजें आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने क्लास इस तरह से शुरू हो जाएगी और क्लास शुरू होने के बाद आपको किसी तरह का पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है क्योंकि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मुफ्त है। बस आपको एक छोटा सा काम करना है कि ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए ताकि हम आप तक और इस तरह की महत्वपूर्ण वीडियोस लेकर आते रहें, आपकी परीक्षाओं को और आसान बनाते रहें। तो Magnet Brains Hindi के साथ बने रहिए, निःशुल्क शिक्षा का आनंद लीजिए, क्वालिटी एजुकेशन के साथ अपने एग्जामिनेशन में बेहतर अंक लाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले कंसेप्ट के साथ, तब तक अपना बहुत ध्यान रखें। Take care, bye bye.